तो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में जानेंगे अगर आपका dg बराबर वोल्टेज नहीं दे रहा है, अगर आपका dg वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर रहा है तो आप उसको कैसे ठीक करेंगे। देखिए कभी कभी हमारा क्या होता है, जो हमारा dg का मेन अल्टरनेटर आता है वहाँ से हमारा वोल्टेज बिल्डअप नहीं हो पाता है। मतलब हमारा dg फुल आर पी एम में भी चलता है, इंजन बराबर चलने के बाद भी जो हमारा अल्टरनेटर आता है वो बराबर वोल्टेज नहीं दे पाता है। तो उसका क्या रीजन होता है, उसमें क्या क्या प्रॉब्लम आता है कि हमारा जो dg है, जो जो हमारा dg का अल्टरनेटर है वो वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर पाता है। तो आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप उसको करके बताऊंगा कि अगर आपका भी dg अगर वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर रहा है, वोल्टेज कम दे रहा है, मान लीजिए जो हमारा फेस फेस का रिक्वायरमेंट होता है चार सौ पंद्रह से चार सौ चालीस के बीच में, जैसे फेस न्यूट्रल टू दो सौ बीस से दो सौ पचास के बीच में, उतना वोल्टेज आपका dg नहीं दे पा रहा है, तो आपके dg में क्या प्रॉब्लम हो रहा है, कहाँ से आप उसको ठीक करिएगा, सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊँगा। अभी जो हमारा dg है इसमें भी ये सेम प्रॉब्लम है। अभी हमारा dg जो है वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर रहा, मैं आपको इसको चालू करके दिखाऊंगा। अभी इसमें तीनों फेज में वोल्टेज बहुत ही कम आ रहा है, तो अभी हम इसको आपके सामने सॉल्व करके दिखाएंगे। आप उस हिसाब से इस टाइप का फॉल्ट को आसानी के साथ सॉल्व कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही हमारे वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। अभी तक जो हमारा dg है इसमें क्या हो रहा है ना, हमारा वोल्टेज बिल्डअप नहीं हो रहा है। ये dg में भी हमारा सेम प्रॉब्लम है। तो पहले हम इसको आपको चालू करके दिखा देते हैं कि इसमें हमारा वोल्टेज कितना आ रहा है। तो इसको हम क्या कर रहे हैं, एक बार यहाँ से चालू करेंगे। चालू करने के बाद आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, मेरे dg में यहाँ पे ध्यान से देखिएगा तो आपको यहाँ पे देख दिखाई देगा वोल्टेज। अभी हमारे यहाँ पे फेस न्यूट्रल में कितना सिक्सटी नाइन आ रहा है, दूसरा में सिक्सटी एट आ रहा है, तीसरा में सिक्सटी एट आ रहा है, ठीक है। वही जब हमारा फेस फेस में आइएगा तो आपको एक सौ अठारह, एक सौ सत्रह, एक सौ अठारह इस टाइप का वोल्टेज इसमें आ रहा है। मतलब जो भी हमारा रिक्वायरमेंट वोल्टेज है वो यहाँ पे नहीं दे रहा है हमारा dg. तो अभी आपने यहाँ पे देखा था कैसे कम वोल्टेज दे रहा है, तीनों फेस में वोल्टेज बराबर नहीं दे रहा है। तो अभी हम इसको सॉल्व करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमको क्या क्या चीज़ चेक करना होता है, तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब यहाँ से हम इसको आपको चेक करके बताते हैं। उसके लिए फर्स्ट आपको क्या करना है, अपना पैनल को एक बार ओपन कर दीजिए, ठीक है। ओपन करने के बाद आप देखिए जो आपका एम सी सी बी है, इसमें जो भी आपका अल्टरनेटर का जो आउटपुट वायर है यहीं पर आके लगा रहता है। जो हमारा अल्टरनेटर से वायर निकलता है वो आके यहाँ पर लगा रहता है। देखिए ये आपका आर हो गया, वाई हो गया, बी हो गया, ये न्यूट्रल हो गया। एक बार पहले आप क्या करिए, अपना dg को चालू करके यहाँ पर भी एक बार वोल्टेज चेक कर लीजिए। अगर यहाँ पर भी आपका वोल्टेज नहीं बराबर आ रहा है, उसके बाद इसमें क्या चीज़ चेक करना होता है, बहुत सारा इसमें और भी प्रॉब्लम होता है, मैं सब स्टेप बाय स्टेप चेक करके बताऊंगा। तो पहले मैं आपको यहाँ पे वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पे कितना वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। तो अभी देखिए, अभी हम क्या करेंगे, अपने dg को यहाँ से चालू कर लेंगे। तो यहाँ पे हम मैनुअल करके अपने dg को क्या कर रहे हैं, यहाँ पे स्टार्ट कर ले रहे हैं। यहाँ पे आपको dg स्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको लेना है क्लेम मीटर, ठीक है। आपके पास अगर क्लेम मीटर, मल्टीमीटर जो भी है, तो आपको क्या करना है, क्लेम मीटर को ले लेना है, ठीक है। ये हमारा क्लेम मीटर है, इसको आपको क्या करना है, ए सी वोल्टेज में सेट करना है। जैसे कि हमने यहाँ पे देखिए ए सी वोल्टेज में इसको लगा के रख लिया है। लगाने के बाद आपको क्या करना है, जो आपका यहाँ पे एम सी सी बी है, जो कि हमारा अल्टरनेटर का आउटपुट है, ये हमारा वाई है, ये हमारा बी है, ये वाई है, आर है, ये हमारा न्यूट्रल है, ठीक है। ये तीनों में आपको वोल्टेज चेक करना है। तो पहले आपको न्यूट्रल टू लाइन चेक करना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा कितना आ रहा है, सिक्सटी फोर आ रहा है। इसमें भी चेक कर रहे हैं तो हमारा कितना आ रहा है, सिक्सटी फोर आ रहा है। इसमें भी चेक कर रहे हैं तो हमारा सिक्सटी फोर आ रहा है, ठीक है। वहीं जब हम लाइन लाइन चेक कर रहे हैं तो देखिए हमारा कितना एक सौ तेरह, इसमें भी देखिए हमारा एक सौ तेरह और इसमें भी हमारा क्या हो रहा है, एक सौ तेरह वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख रहे होंगे हमको यहाँ भी चेक करने से क्या हो रहा है, हमारा वोल्टेज नहीं मिल रहा है। हम क्या करेंगे, यहाँ से dg को फिर से बंद कर देंगे, ठीक है। अब देखिए जब हम यहाँ पर भी चेक करेंगे हमारा वोल्टेज नहीं मिलेगा, तो उसके बाद हमको क्या करना होता है, जो हमारा dg का अल्टरनेटर आता है, जो हमारा मेन अल्टरनेटर आता है, वहाँ पे हमारा इसका ए वी आर लगा रहता है, ठीक है। तो पहले आपको यहाँ पे चेक करना है, अगर यहाँ भी अगर आपका dg वोल्टेज नहीं दे रहा है, उसके बाद क्या करना है, आपको अपना ए वी आर को चेक करना है। तो चलिए मैं अभी आपको ए वी आर को चेक करके दिखाऊंगा। तो मैं अभी आपको अल्टरनेटर के साइड में लेकर चलता हूँ जहाँ पे हमारा ए वी आर लगा है, तो वहाँ पर हम चेक करके आपको दिखाऊंगा कि वहाँ से क्या प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आपका ए वी आर सही है फिर भी ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है तो उसके आगे इसको क्या चेक करना है। तो चलिए फर्स्ट हम इसका पहले ए वी आर चेक कर लेते हैं। ए वी आर से कहीं प्रॉब्लम हो रहा होगा तो आपका वहीं पर ही ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए अभी हम आपको ए वी आर के पास लेके चलते हैं। तो अभी देखिए ये हमारा क्या है, ये हमारा ए वी आर है। देखिए ये हमारा अल्टरनेटर है dg का, इसी के पास क्या हो रहा है, हमारा यहाँ पे ए वी आर लगा हुआ है। तो अगर आपका dg वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर रहा है तो पहले आपको एम सी सी बी में एक बार चेक करना है, वहाँ पे भी अगर आपको वोल्टेज नहीं आ रहा है तो उसके बाद आपको ए वी आर चेक करना है। ये स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करके जाना है। अगर ए वी आर चेक करने के बाद भी अगर आपको वोल्टेज बिल्डअप नहीं हो रहा है तो उसके बाद हम क्या चीज़ चेक करते हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो फर्स्ट मैं पहले यहाँ पे ए वी आर चेक कर लेता हूँ कि हमारा ए वी आर से तो प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारा ए वी आर में भी प्रॉब्लम आने से हमारा dg वोल्टेज बिल्डअप नहीं करता है। तो हम इसको कैसे चेक करते हैं, देखिए जो हमारा ए वी आर का कनेक्शन होता है और हम ए वी आर को कैसे बाईपास करते हैं, मैं दोनों टॉपिक के ऊपर पहले वीडियो बना चुका हूं, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां पे देखिएगा तो आपको और समझने में आसानी होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये हमारा क्या है, ए वी आर का इनपुट सप्लाई है, ये हमारा इनपुट है, ये इसका आउटपुट सप्लाई है। जो हमारा ये इनपुट सप्लाई ए वी आर का रहता है ये हमारा एक सौ दस वोल्ट है। यहाँ पे आपका अलग अलग ए वी आर का अलग अलग इनपुट सप्लाई रहता है और इसका सेंसिंग भी यहाँ पे क्या है, एक सौ दस वोल्ट है। आपका जो भी dg होगा उसमें देखिएगा उसका जो भी इनपुट वोल्टेज होगा, किसी का दो सौ तीस भी हो सकता है, इसका जो हमारा है ये क्या है, एक सौ दस है। तो इसका पावर सेंसिंग दोनों यहीं पे है। और इसका आउटपुट वोल्टेज हम जो हमारा ये ए वी आर है इसका आउटपुट वोल्टेज ये है जो कि हमारा पॉजिटिव है, ये हमारा क्या है, निगेटिव है। इसको आप एफ वन भी बोल सकते हैं, इसको एफ टू भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, ये हमारा ए वी आर इससे आउटपुट करता है जो कि हमारा एक्साइटर स्टेटर में यहाँ से जाता है, ठीक है। ठीक है, जो हमारा dg में एक्साइटेशन वोल्टेज होता है वो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका dg वोल्टेज नहीं बना रहा है तो उसमें आपका एक्साइटेशन वोल्टेज का बहुत बड़ा रोल होता है। तो ये जो हमारा एक्साइटेशन वोल्टेज होता है वो हमारा ए वी आर यहीं से आउटपुट करता है। जो यहाँ से हमारा डी सी वोल्टेज निकलता है जो कि हमारा एक्साइटर स्टेटर को मिलता है, यही हमारा एक्साइटेशन वोल्टेज है। अगर मान लीजिए आपका ए वी आर एक्साइटेशन वोल्टेज बराबर नहीं निकाल रहा है, अगर एक्साइटेशन वोल्टेज कम निकाल रहा है, बराबर नहीं हो पा रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपका dg वोल्टेज बिल्डअप नहीं करेगा, ठीक है। देखिए आप किसी भी अल्टरनेटर पर जाइएगा तो सारे अल्टरनेटर का डिजाइन अलग अलग होता है और वहाँ पे क्या होता है, उस अल्टरनेटर के डिजाइन के हिसाब से उसका एक्साइटेशन वोल्टेज सेट किया जाता है। तो ये जो हमारा अल्टरनेटर है यहाँ पे आप जब देखिएगा तो आपको यहाँ पे देखिए एक्साइटेशन वोल्टेज, एक्साइटेशन करंट दोनों आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा। तो इसका एक्साइटेशन वोल्टेज मैक्सिमम कितना है, सिक्सटी है। तो मतलब हमारा जो ए वी आर है जब हमारा एकदम जब dg फुल लोड में आएगा उस टाइम में हमारा ए वी आर क्या करेगा, यहाँ पे एक्साइटेशन वोल्टेज सिक्सटी के ऊपर नहीं जाने देगा, मतलब सिक्सटी तक इसका मतलब मैक्सिमम है। मैक्सिमम मतलब आप समझ रहे हैं सबसे ज़्यादा, उससे ऊपर हमारा क्या होगा, A V R excitation voltage यहाँ से नहीं निकालेगा। और इसका मिनिमम क्या होता है, देखिए जब हमारा dg आइडल में रहता है, इसमें लोड नहीं रहता है, तो ये पंद्रह से बीस यहाँ से एक्साइटेशन वोल्टेज निकालता है, पंद्रह बीस वोल्ट यहाँ से एक्साइटेशन वोल्टेज निकालता है। वहीं जब हम dg पे लोड डालते हैं तो इसका एक्साइटेशन वोल्टेज बढ़ के आपको सिक्सटी तक जाता है। सारे अल्टरनेटर के अलग अलग डिजाइन होते हैं। तो मान लीजिए अगर आपका dg वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है, वहाँ पे सबसे पहले देखना है आपका ये जो ए वी आर है वो वो यहाँ पे एक्साइटेशन वोल्टेज बना रहा है कि नहीं, जो आपका एक्साइटेशन वोल्टेज है वो आपको एक्साइटर स्टेटर को बराबर मिल रहा है कि नहीं। अगर नहीं मिल रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप इसको कैसे चेक करके पता लगेगा कि हमारे एक्साइटर स्टेटर को एक्साइटेशन वोल्टेज बराबर मिल रहा है कि नहीं। उसका एक सिंपल ट्रिक क्या है, आपको क्या करना है, अपने ए वी आर से दोनों वायर को यहाँ से निकालना है, ठीक है। चलिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से अपने इस दोनों वायर को यहाँ पे निकाल ले रहे हैं। तो चलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपना इस दोनों वायर को यहाँ पे निकाल लेंगे, ठीक है। निकालने के बाद इसमें आपको क्या करना है, अलग से दो वायर को आप कनेक्ट कर लीजिए, ठीक है। मान लीजिए हम इसमें क्या करेंगे, अब दो वायर लेना है, आपको क्या करना है, जो इसका एक पॉजिटिव था उसमें क्या करना है, इसे पॉजिटिव में, इसको पॉजिटिव में लगाना है, ठीक है। मैं इसको चेक करने का तरीका बताता हूँ कैसे आपको चेक कर लेना है। इससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपका ए वी आर जो है वो एक्साइटेशन वोल्टेज सही दे रहा है या नहीं दे रहा है। अगर आपका ये ये वाला प्रोसेस करने से अगर आपका dg वोल्टेज बिल्डअप कर रहा है तो आपका ए वी आर में प्रॉब्लम है, तो आप ऐसे भी अपने dg को चला सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ से भी ये ये वाला प्रोसेस करने के बाद भी अगर आपका dg का वोल्टेज बिल्डअप नहीं हो रहा है तो उसके आगे इसमें क्या प्रॉब्लम होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव को दोनों को यहाँ पे कनेक्ट करना है, ठीक है। कनेक्ट करके आप इसमें क्या करिए, ब्लैक टेप को बढ़िया से लगा दीजिए कि आपस में टच नहीं हो जाए, ठीक है। देखिए जो हमारा एक्साइटेशन वोल्टेज होता है, जो कि हमारा यहाँ से ए वी आर जो डी सी निकालता है, अगर हमारा ए वी आर ख़राब हो जाए, अगर एक्साइटेशन वोल्टेज बराबर नहीं दे, तो आपको करना क्या है, आपको अलग से एक्स एक्साइटर स्टेटर को बारह वोल्ट का सप्लाई देना है। देखिए जो हमारा एक्साइटर स्टेटर का ये जो यहाँ से जा रहा है, जो हमारा एक्साइटर स्टेटर में, इसको आपको क्या करना है, अलग से बारह वोल्ट का सप्लाई देना है। आप उसको जो आपका dg का बैटरी रहता है, जो कि आपका बारह वोल्ट, अगर आपका dg का बैटरी बारह वोल्ट है या चौबीस वोल्ट है, जो भी है, लेकिन आपको क्या करना है, एक्साइटर स्टेटर को बारह वोल्ट का ही सप्लाई देना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, अलग से बारह वोल्ट का सप्लाई देंगे, जो कि हमारा ए वी आर पहले यहाँ से दे रहा था। हम इसमें क्या करेंगे, अलग से बारह वोल्ट का सप्लाई अपने एक्साइटर स्टेटर को देंगे। और उसके बाद भी अगर हमारा वोल्टेज बिल्डअप नहीं होगा तो हम इसमें आगे चेक करेंगे, अगर यहीं से हमारा वोल्टेज बिल्ड बिल्डअप करने लगेगा dg, तो आपका उस टाइम में क्या होगा, ए वी आर खराब होगा। तो पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा dg का बैटरी रहेगा वहाँ पे क्या करेंगे, हम इसको दोनों वायर को ले जाकर कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो अभी चलिए जो है हमारा dg का dg का बैटरी है, यहाँ से मैं आपको लेकर चलता हूँ। जो भी आपका dg में बैटरी रहेगा, जैसे कि देखिए हमारा यहाँ पे dg में बैटरी लगा हुआ है, ठीक है। ये हमारा dg का बैटरी है। यहाँ पे आपको क्या करना है, देखना है जो भी आपका बैटरी में यहाँ पे पॉजिटिव रहता है, एक यहाँ पे नेगेटिव रहता है। आपको ध्यान देना है, आपका कनेक्शन जो भी रहेगा पॉजिटिव पॉजिटिव में और नेगेटिव नेगेटिव में ही करना है। जैसे कि मान लीजिए हमारा पॉजिटिव है, इसको हमको क्या करना है, प्लस में कनेक्ट करना है, ठीक है। आपको पॉजिटिव को नेगेटिव में या नेगेटिव को पॉजिटिव में नहीं लगाना है। तो चलिए हम यहाँ पर इसको लगा दे रहे हैं। उसके बाद क्या होता है, हम इसको क्या करेंगे, जो दूसरा वाला पॉइंट रहेगा इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे बैटरी का माइनस में लगा देंगे, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे लगा रहे हैं। आप देखिए जब आपको माने जो आपका एक्साइटर स्टेटर अगर सही होगा तो यहाँ पे देखिए स्पार्क जरूर आएगा, जैसे कि इसमें आ रहा है, ठीक है। अगर आपका एक्साइटर स्टेटर बिल्कुल काम नहीं कर रहा तो यहाँ पे स्पार्क भी नहीं आएगा जब आप इसको बैटरी में कनेक्ट करेगा। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अपने एक्साइटर स्टेटर को अलग से बारह वोल्ट का सप्लाई दे रहे हैं। देखिए आप अगर बैटरी यहाँ चौबीस वोल्ट है उस टाइम भी आपको अपने एक्साइटर को क्या करना है, यहाँ से बारह वोल्ट देना है, चौबीस वोल्ट नहीं देना है, उसको बारह वोल्ट ही हमको देना होता है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए इसको यहाँ पे बैटरी में जोड़ लेंगे और यहाँ पे हमने इसे इसको जोड़ा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक बार dg को चालू करेंगे और चालू करके देखेंगे जो हमारा dg जो वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर रहा था, तो अभी इस कंडीशन में जैसे हम इसमें अलग से बारह वोल्ट का सप्लाई एक्साइटर स्टेटर को दे रहे हैं तो उस कंडीशन में हमारा dg से वोल्टेज बन रहा है कि नहीं। चलिए मैं आपको कंट्रोलर के साइड में लेकर चलता हूँ और dg चालू करके दिखाता हूँ कि हमारा dg अभी कितना वोल्टेज बिल्डअप कर रहा है, ठीक है। तो चलिए अभी हम एक बार dg को चालू करेंगे। तो अभी देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने dg को चालू करेंगे। वहाँ से हम अपने एक्साइटर स्टेटर को बारह वोल्ट बैटरी से डायरेक्ट दिए हैं। उसके बाद हम यहाँ से क्या करेंगे, अपने dg को चालू करके देखेंगे हमारा dg अब वोल्टेज बिल्डअप कर रहा है कि नहीं। जो पहले हमारा साठ पैंसठ वोल्ट आ रहा था तो अभी इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है। तो चलिए मैं आपको इसमें चालू करके दिखा देता हूँ। यहाँ से हम क्या करेंगे, अपने dg को चालू करेंगे और देखिए जैसे हम चालू कर रहे हैं यहाँ पे देखिए आपको लाइन और न्यूट्रल में दो सौ इक्यावन वोल्ट, दो सौ इक्यावन, दो सौ इक्यावन, मतलब हमारा dg अभी दो सौ पचास वोल्ट यहाँ पे दे रहा है। और फिर यहाँ से हम ओके करेंगे, हमारा जो लाइन लाइन में था देखिए अभी हमारा लाइन लाइन में कितना आ रहा है, चार सौ सैंतीस, चार सौ छत्तीस और चार सौ छत्तीस यहाँ पे हमारा वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। हमारा मतलब dg वोल्टेज बिल्डअप करने लगा है, ठीक है। तो अभी देखिए आप यहाँ पे देख रहे होंगे हमारा जो dg है वो हमारा यहाँ पे बराबर वोल्टेज बिल्डअप कर रहा है, जो कि पहले हमारा क्या था एक सौ दस वोल्ट के आसपास मिल रहा था, अभी क्या है हमारा यहाँ पे चार सौ तेरह, पंद्रह, चार सौ तीस के आसपास और आपका नाइन लाइन और न्यूट्रल में यहाँ पे दो सौ पचास के आसपास मिल रहा है, ठीक है। अगर मान लीजिए आपका dg अगर हम जैसे हम अलग से इसको एक्साइटर स्टेटर को जो कि हम बारह वोल्ट सप्लाई दिए थे वो देने के बाद भी अगर हमारा वोल्टेज बिल्डअप नहीं करता उस टाइम में क्या प्रॉब्लम होता, तो चलिए मैं आपको अल्टरनेटर साइड में ले चल के वो भी बता देता हूँ। तो देखिए अगर मान लीजिए यहाँ से बारह वोल्ट एक्साइटर स्टेटर को देने के बाद भी अगर आपका dg वोल्टेज बिल्डअप नहीं करता, माने यहाँ तो अभी हम दिए तो हमारा dg वोल्टेज बिल्डअप कर रहा है, मतलब आपका ए वी आर खराब है, आप यहाँ से अपने ए वी आर को चेंज करें तो यहाँ से आप बारह वोल्ट देके इमरजेंसी में अपने dg को चला सकते हैं। तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे अगर आपका dg का dg अगर वोल्टेज बिल्डअप नहीं कर रहा तो आपको कैसे चेक करना है, आपको यहाँ ए वी आर चेक करना है। अगर यहाँ सॉल्व नहीं हुआ उसके बाद आपको क्या करना है, अपना dg का जो भी अल्टरनेटर रहता है इसको भी आपको चेक करना है। अगर यहाँ से भी बारह वोल्ट दिए अगर फिर भी हमारा dg वोल्टेज बिल्डअप नहीं किया, उसके बाद आपको क्या करना होता है, देखिए जो अल्टरनेटर के साइड में आप देख देखिएगा वो आगे के साइड में एक आपको ऐसे राउंड करके वहाँ पे दिखेगा। जब आप उसको आगे का बोल्ट पूरा खोलिएगा तो क्या होगा, निकल जाएगा और आपका अल्टरनेटर का आगे का जो हिस्सा रहेगा वो आपको बाइंडिंग का पूरा दिखाएगा और आपको डायोड वगैरह सब कुछ उसमें दिखाएगा, ठीक है। उस टाइम आपको क्या करना है, अगर यहाँ से भी वोल्टेज देने के बाद वोल्टेज बिल्डअप नहीं हुआ तो आपको वो चीज़ को ओपन करना है। आपको ओपन करने के बाद देखना है कि उसका जो कॉयल है कहीं पर जल तो नहीं गया या कोई लीड कट तो नहीं गया है। अगर वहाँ से भी अगर आपका कुछ डायोड चला जाएगा, या अगर मान लीजिए अल्टरनेटर बाइंडिंग का कोई अगर लूप वगैरह कुछ कट जाएगा, उस टाइम में भी आपका क्या होगा, आपका dg voltage buildup नहीं करेगा। तो आपको ये तीन स्टेप होता है चेक करने के लिए। पहले आपको वहाँ चेक करना है, फिर आपको यहाँ ए वी आर में इसे चेक करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था। अगर यहाँ भी सही नहीं हुआ तो आपने आप, आप एक बार क्या करिए, अपने अल्टरनेटर को चेक करिए खोल के कि उसका कहीं से लूप तो जला नहीं है या उसका डायोड तो गया नहीं है, ठीक है। अगर आपका एक्साइटेशन वोल्टेज ए वी आर नहीं बनाएगा तो आपका dg voltage buildup कभी नहीं कर सकता है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आप वीडियो समझ गए होंगे। वीडियो संबंधित कोई भी शिकायत हो, आप कहीं पर भी अगर वीडियो नहीं समझ पा रहे हैं, कहीं भी आपको कोई डाउट रह रहा है, तो आप जरूर हमको कमेंट करिएगा, मैं आपका हेल्प करूंगा। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.